पीछे दो, पीछे दो, पीछे दो, पीछे दो, पीछे दो, पीछे आओ, अब हमारे मानिय जन्प्रतिधीगार अपने कमलों से ओपन जिम का उधगाटन करने जा रहे हैं, यह हम सब के लिए एक अइतिहासिक बेला है, अइतिहासिक छड़ है, जिसका हम साक्षी बन रहे हैं इसलिए मात्तपुर्ण है क्योंकि 2020 वर्ष कोविट से प्रवावीत रहा है, प्रंतु जैसा आपने कहा, ग्रेटर न्वेटा का यह योवन का वर्ष है, इसलिए ग्रेटर न्वेटा ने आपने देखा हुआँ, कोविट का चैलेंज को भी बड़े अच्छे से एंडल किया यहां के जो हॉस्पिटल्स हैं, गॉर्मेट इंसिच्टूट और मेटिकल साइंस, जेम्स, शार्दा, जिफार, इन सबी हॉस्पिटल्स ने भी ना केवल ग्रेटर न्वेटा के लोगों को, बिलके पूरे उप्तर प्रदेश में, पूरे भारत के लोगों को ठीक करके हाँ कोशी अपने घर बेजा, परन्तो जब अब विकास की बात करें, इसमें तीसमें वरिश में, ग्रेटर नुएडा का मैं कहूंगा, इसमें स्वर्नीम वरिश होगा, क्योंकि जो बड़ी-बड़ी पर योईना हैं, जिनका यहां पर बहुत सालनों से इंतिजार था, जिसमें पूरे भारत वर्ष में अधित्या होगा एक शौपिंग वाल की तरह, उसके बगल में ही ISBT और मेट्रो स्टेशन, तो यह एक रेलवे स्टेशन, मेट्रो स्टेशन और उनका संगम होगा, यहां पर फ्रेट विलेज, यहां पर आने वाले निवेश्वकों के लिए नाकेव पूरे उत्तर पुदेश, पूरे उत्तर भारत के लोगों को, यहां से जो उत्पाद है, वो भारत वर्ष के किसी भी कौने में, किसी भी बंदरगा तक 15 गंटे में पहंचा पाएंगे, क्योंकि यहां पर जो नियू दादरी है, वो दो फ्रेट कोरिडोर्स का संगम बनने जा रहा है, और ऐसी उप्लब्दी बहुत कम शेहरों को मिलती है, इसी तरह यह शेहर तीन एरपोर्टर से चादिता है, इंडिया में लगबागी, ऐसा कोई एक अद्दा ही शेहर होगा, जो तीन तीन एरपोर्टर से चादित होगा, यहां की सड़क की कनेक्टिविटी भी सबसे बहतर है, यहां का जो डिजाइन है, आपने देखा होगा, चोड़ी-चोड़ी सड़कें, ग्रीन बेल्टें, यहां पे ग्रीन का प्रसेंटेज सबसे अधिक है, खुल मिलाकर, ग्रेटर नुड़ा एक फ्यूचरिस्टिक शेहर के तोर पर विक्सित हो रहा है, और इ सबसे बढ़िया निवेश, सबसे अधिक निवेश इसक शेतर में आ रहा है, यदि आपने देखा होगा, युपी दिवस के अफसर पर, दो साल पहले हमारे पास लगबा, शे साथ जार क्रोड का निवेश, फिर नौजार क्रोड का निवेश, इस बार अभी तक COVID होने के बा द्राइवर ऑफ ग्रोध के तौर पर, इसकी दूम विदेशों में भी है, अभी लगबग दो तिन मीने पहले लंडन में एक कॉन्फरेंस हो रही थी, वहाँ पर इस बात के लिए के मुबाइल का हब, वाइट गुड्स का हब, और डेटा सेंटर का हब, डेटा सेंटर आप पर आते जा रहे हैं, ये पूरे हब के तौर पर, पूरे इंडिया के हब के तौर पर आगे लिख से तौपया है, तो इसलिए जो भी लोग अपना शेहर ना यहाँ पर बनाने चाते हैं, जो लोग अपना रुजगार के लिए यहाँ बनाने चाते हैं, उन सब के लिए ये एक हैल्दी ग्रेटर नड़ा के तोर पर हैं यहाँ पर ओपनेयर जिम का जो अमारा सिटी पार्क है जो अमारा उसमें अग्ले तीन वर्षों में लटबाग हम ग्रेटर नीड़ा की हर करसकेंगे ताके यहां के लोग अपने आपको हेल्दी अपने आपको फुश मेंसेश करें दन्यवाद चाहिए